स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल maths with Ravilogy में। दोस्तों आज हम कक्षा 8 प्रश्नावली आपकी 14.3 नाम है गुणनखंड, इसका हम पहला सवाल पढ़ेंगे। पहले सवाल में हमसे पूछा गया है कि निम्नलिखित विभाजन कीजिए। सिंपल सा आपको क्या करना है, इसमें भाग करना है। अब भाग करना है आपने सिंपल से, अगर आपको भाग आता है तो इसमें भी आप अपना दिमाग लगाकर भाग कर पाएंगे, लेकिन अगर आपको भाग नहीं आता है तो ये सवाल आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, लेकिन मैं यूँ नहीं कहूँगा कि कठिन है। अब यहाँ पहला सवाल करते हैं। इसमें लिखा है कि अट्ठाईस x to the power four यानी कि अट्ठाईस एक्स की पावर चार भाजक छप्पन एक्स। तो इसका मतलब क्या होता है कि इस वाले पार्ट को विभाजित करना है, इसके अंदर भाग लगाना है छप्पन का, और यहाँ पर सेकंड सवाल में भी इस वाले भाग इसमें लगाना है भाग इस वाली संख्या का, ठीक है, यहाँ भाग लगाना है, ठीक है। तो सबसे पहला वाला आंसर हम करते हैं, इसका हल करते हैं, ठीक है। इसको हल करेंगे तो कैसे करेंगे, सबसे पहले देख लीजिए, यहाँ लिखूंगा मैं सबसे पहले मैं ऊपर ही ऊपर अट्ठाईस x to the power four या एक्स की पावर चार बटे हुए छप्पन एक्स। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे मैं कैसे करता हूँ, जैसे संख्या का संख्या में भाग लगाएंगे और अचर संख्या का अचर संख्या में और चर संख्या का चर संख्या में, समझ गए। यहाँ पर चर और चर में आपको पता नहीं है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर दूसरी वीडियो देखिए, वहाँ पर आपको सब समझ में आ जाएगा। मैंने वहाँ पर सबसे अच्छे से तरीके से समझाया हुआ है। यहाँ 28 के अंदर आपको छप्पन का भाग लगाना, आपको पता है कि नहीं जाता है, लेकिन इसका गुणनखंड को तो बनेगा ना, भिन्न तो बनेगी। तो 28 का भाग हम 28 का पहाड़ा दो बार बोले तो 28 दूना छप्पन आता है, तो 28 से तो ये कट जाएगा एक बार और ये कटेगा इसका दो बार, समझ गए। यहाँ पर अब x की पावर चार के अंदर x का भाग लगाना है, तो आपको पता है कि यहाँ पर चार x हैं, तो इसमें से एक x cut जाएगा यहाँ से, तो ऊपर कितना बचेगा, x to the power तीन बच जाएगा। तो फाइनली अपना आंसर क्या बचेगा, ऊपर तो एक और नीचे दो, और ये x की पावर तीन। तो ये आपका फाइनली आंसर बनता है। यहाँ पर आपको समझ में नहीं आया होगा, लेकिन दूसरे सवाल में और अच्छे से समझ में आएगा कैसे, ध्यान से देखना। इसको भी हम वैसे ही करते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, ऊपर लिखेंगे minus thirty six y to the power three यानी कि छत्तीस वाई की पावर तीन, और नीचे लिखेंगे नौ वाई की पावर दो। यहाँ पर माइनस से ध्यान रखना, ऐसा नहीं कि आप माइनस भूल जाए जल्दबाजी में, गणित में चिन्हों का बड़ा ध्यान रखना पड़ता है। छत्तीस के अंदर आपको नौ का भाग लगाना है, आपको पता है कि नौ का भाड़ा कितनी बार बोले छत्तीस आ जाए, तो नौ चौक छत्तीस, तो चार बार जाता है, आपको पता है। अब पता है कि y तीन है और यहाँ y दो है, तो आपको पता है कि इस दो ये तीन में से दो निकल जाएगा, क्योंकि इस प्रकार से क्या करते हैं कि अगर चर का जो भाग लगाते हैं ना उसमें क्यों होता है, ऐसे आप देख लीजिए यहाँ पर x to the power इस प्रकार समझिए आप, कि जैसे यहाँ पर x to the power n है और यहाँ x to the power m है, तो क्या होगा, x to the power n minus m होगा, ठीक है। इस प्रकार से होता है, आपको थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखना है, ये नियम लगते हैं। तो यहाँ पर y की पावर तीन है और यहाँ पर दो है, एक y cut जाएगा और एक y बच जाएगा, तो फाइनली आपका आंसर क्या बनेगा, चार y बनेगा, ठीक है। अब दूसरा देखते हैं सवाल। इसी के तीसरे सवाल में हमसे पूछा गया है छियासठ पी क्यू की पावर दो आर की पावर तीन में भाग लगाना है ग्यारह क्यू आर स्क्वायर का। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको ऊपर लिखेंगे छियासठ पी क्यू का घात दो और आर की घात तीन बटे हुए ग्यारह क्यू आर की पावर दो। तो अब आपको लगाना है छियासठ के अंदर ग्यारह का। आपको पता है कि ग्यारह का पहाड़ा कितनी बार बोले तो छियासठ आ जाएगा, आपको पता है कि छः बार में आ जाएगा, तो यहाँ से तो ये कट गया। अब पी क्यू स्क्वायर और आर की पावर तीन, लेकिन पी ऊपर तो है लेकिन नीचे नहीं है, तो नहीं है तो मतलब ऐसा कैसे उतार देंगे। अब बात करते हैं क्यू की, तो ऊपर तो दो है और नीचे एक है, तो एक से तो एक कट जाएगा, बचेगा एक क्यू, ठीक है। अब ऊपर आर की पावर तीन है और नीचे आर की पावर दो है, तो तीन में से दो चली जाएगी, कितनी बचेगी, एक बचेगी, खाली एक बचेगी। तो ये आपका आंसर फाइनली आ गया है कि छः पी क्यू आर, ये आपका आंसर है। नेक्स्ट इसका चौथा करते हैं, तो इसको हम करेंगे चौथे वाले को, तो ऊपर लिखेंगे सबसे पहले चौंतीस एक्स की पावर तीन, वाई की पावर भी तीन और जेड की पावर भी तीन, नीचे पाँच है ना, एक इक्यावन लिखा हुआ है, ध्यान रख लेना, यूँ नहीं कि आप इसको पाँच ही समझ लो, खाली इक्यावन लिखा हुआ है, ठीक है। और फिर एक्स वाई की घात दो और जेड की घात तीन। अब आपके लिए एक चीज़ है, यहाँ पर चौंतीस के अंदर आपको इक्यावन का भाग लगाना है, तो आप इक्यावन का भाग लगा पाएंगे क्या, आप देखिए ध्यान से। तो हम देखते हैं, अपने को पता है कि सत्रह का पहाड़े के अंदर चौंतीस भी आता है और इक्यावन भी आता है, तो सत्तर दूना चौंतीस और सत्तर तिया इक्यावन, तो ऊपर तो क्या बन गया, दो बटा तीन बन गया। अब इसको काटते हैं, ऊपर x की पावर तीन है यानी कि x की घात तीन है, नीचे एक है तो दो बच जाएगी। ऊपर y की घात तीन है, नीचे दो है, तो तीन में से दो जाएगा, एक बच जाएगा। ऊपर z की घात तीन है, नीचे भी तीन है, कुछ नहीं बचेगा, यानी कि ये इससे कट जाएगा, तो आंसर ही इसका ये आ जाएगा दो बटा तीन एक्स स्क्वायर वाई। अब आपको देखो धीरे धीरे इंग्लिश में बोलने की आदत पड़ जानी चाहिए, क्योंकि अब हिंदी में क्या है कि धीरे समझ में कम आता है, तो हिंदी में थोड़ा धीरे धीरे सीखिए आप, कुल मिला के मेरा ये कहना है। अब यहाँ देखिए बारह ए की पावर ए की घात आठ और बी की घात भी आठ बटे हुए, देखिए माइनस के साथ माइनस का छः, ए की घात छः और बी की घात चार। बारह के अंदर छः का भाग लगाना है, छः एकम छः, छः दूनी बारह, ठीक है, तो दो आ गया, लेकिन माइनस है, ध्यान रखना। फिर ए तो ऊपर आठ है और नीचे छः है, आठ में से छः जाता है कितना बचता है, दो बचता है, यहाँ पर ए की घात दो बन जाएगी। ऊपर बी की घात आठ है और नीचे चार है बी की घात, तो आठ में से चार जाएगा कितना बचेगा, चार बच जाएगा। तो ये इसका आपका आंसर बन जाएगा, क्या बनेगा, माइनस दो ए की घात दो और बी की घात चार। इस प्रकार से आपको ये सवाल पूरा करना है, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है।